हेलो दोस्तों, मैं हूं N I A B M S का स्टूडेंट और my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, ये Aipvt Counseling 2020 का शेड्यूल जो है वो रिलीज़ कर दिया गया था और उस शेड्यूल के बारे में मैंने डिटेल में इस video के फर्स्ट पार्ट में बात भी कर ली थी। और उस video में हमने बात की थी कि इसमें टोटल सीट कितनी है, रजिस्ट्रेशन फीस कितनी है और कौन-कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो रिक्वायर्ड होंगे आपको रिपोर्टिंग के टाइम पे और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो इन सब के बारे में जो है हमने फर्स्ट video में डिस्कस कर लिया था। ओके दोस्तों, तो इस video का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो उस video को एक बार आप ज़रूर से देख लेना। इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है, वहाँ से जाके आप उस video को देख सकते हो। ओके दोस्तों, तो उसमें कुछ पार्ट जो था वो छूट गया था, उसी पार्ट को जो है मैं इस video में कवर कर रहा हूँ। तो ये पिछले video का ही सेकेंड पार्ट है। ओके दोस्तों, तो इसमें हम बात करेंगे टोटल सीट कितनी है, कैटेगरी वाइज रिक्वायर्ड सर्टिफिकेट जो है वो कौन-कौन से चाहिए रिपोर्टिंग के टाइम पे, और number of total veterinary college कितनी है india में। तो guys video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए। ओके दोस्तों, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर किए, video को एंड तक बने रहे। दोस्तों तो इस video में हम जो है इन्फॉर्मेशन बुलेटिन का कुछ पार्ट छूट गया था, उसी पार्ट के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इसका जो नेक्स्ट पार्ट था वो मैंने डाल दिया है, उस video को आप देख लेना। अगर आपने नहीं देखा तो इस video को डिस्क्रिप्शन में उसको लिंक दे रखा है, उसी video का जो है ये सेकंड पार्ट है। उस video में मैंने डिस्कस किया था कि टोटल सीट कितनी है, रजिस्ट्रेशन फीस क्या है, उसका जो डिटेल शेड्यूल है वो क्या है, और रिपोर्टिंग के टाइम पे आपको कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो रिक्वायर्ड होंगे। तो इन सब के बारे में जो है इस video के फर्स्ट पार्ट में मैंने बता दिया था, तो वो video आपने नहीं देखा तो उस video को एक बार आप ज़रूर से देख लेना। इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर ये सब कुछ जो है मैंने डिस्कस कर लिया था उसी video में, रिजर्वेशन, काउंसलिंग प्रोसीजर और इसकी रजिस्ट्रेशन जो फीस है वो कितनी है। ओके दोस्तों, तो इन सब के बारे में जो है मैंने इस video के फर्स्ट पार्ट में जो है वो डिस्कस कर लिया था। ओके दोस्तों, कुछ बात जो छूट गया था उसी पार्ट के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि इसके seat matrix क्या है, कितने कॉलेज है और उन कॉलेज में जो है कैटेगरी वाइज कितनी सीट्स हैं, तो उन्हीं सीट्स के बारे में इस video में बात करेंगे और कौन-कौन से जो एफिडेविट वो आपको बनवाने रिपोर्टिंग के टाइम पे। ओके दोस्तों, तो ये video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए। ओके दोस्तों, तो सबसे पहले बात करते हैं seat matrix की कि कितनी कॉलेज है और उन कॉलेज में कितनी सीट्स है। तो सबसे पहले कॉलेज है आंध्र प्रदेश, इसमें एक यूनिवर्सिटी है श्री वेंकट, इससे तीन कॉलेज अटैच है, एन टी आर कॉलेज और कॉलेज ऑफ veterinary science और college of veterinary science Tirupati. इनमें बारह बारह सीट है, जनरल की दस नौ आठ सीट है। ओके दोस्तों, जनरल पीएच की एक सीट है और एससी की एक दो दो सीट है, एसटी की एक एक सीट है और ईडब्ल्यूएस की भी एक एक सीट है। ओके दोस्तों, उसके बाद में देखते हैं आसाम, जो आसाम जो है उसमें एक यूनिवर्सिटी आसाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, इसमें एक ही कॉलेज आती है, college of veterinary science Guwahati, जिसमें बारह सीट है और जनरल की नौ सीट है, एससी की दो सीट है, एसटी की एक सीट है, ईडब्ल्यूएस की कोई सीट नहीं। बिहार में एक, एक ही कॉलेज है, बिहार veterinary College Patna, जिसमें नौ सीट है, जनरल की एक सीट और जनरल पीएच की एक सीट, एससी की एक सीट और एसटी की एक सीट है। उसके बाद छत्तीसगढ़ में जो है वो इसमें भी एक ही कॉलेज आ जाती है, college of veterinary science and animal husbandry, तो इसमें बारह सीट है, नौ सीट जनरल पीएच की है, दो सीट जो है वो नौ सीट जो है वो जनरल की है, दो सीट जो है वो एससी की है और एक सीट जो है वो एसटी की है और ईडब्ल्यूएस की यहाँ पर एक भी सीट नहीं है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो कि कौन-कौन सी कौन-कौन सी कैटेगरी में कितनी सीट्स जो है। ओके दोस्तों, उसके बाद बात करते हैं गुजरात। गुजरात में जो है यहाँ पर आ, चार कॉलेज है। ओके दोस्तों, तो एक है Anand agriculture university, college of veterinary science and animal husbandry, जिसमें नौ सीट है, जनरल की एक सीट है, जनरल पीएच की एक सीट है और एससी की इसमें एक सीट है। Okay, Junagadh agriculture university, college of veterinary science and animal husbandry. Okay दोस्त, तो इसमें बारह सीट है, जनरल की एक सीट है, एससी की एक सीट है और एसटी की इसमें एक सीट है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो कि कौन सी कैटेगरी में कितनी सीट्स है। ओके दोस्तों, और यहाँ पर उसके बाद में दूसरी कॉलेज है college of veterinary science and animal husbandry, इसमें भी बारह सीट है, जनरल की एक सीट है, एससी की एक सीट है और एसटी की इसमें एक सीट है, ईडब्ल्यूएस की कोई सीट नहीं है। उसके बाद दूसरी कॉलेज है college of veterinary science and animal husbandry, इसमें बारह सीट है, आठ सीट जनरल की है, एक सीट जो है जनरल पीएच की है, दो सीट जो एससी की है और एक जो है वो एसटी कैटेगरी की। उसके बाद हरियाणा, हरियाणा में जो है वो लुआ से लाला लाज Lajpat Rai university of veterinary, इसमें दो कॉलेज आती है, college of veterinary science Hisar और international institute of veterinary education and research Rohtak. Okay दोस्तों, तो इन दोनों कॉलेज में जो है बारह बारह सीट्स है, दस सीट जनरल की है और इसमें आठ सीट है, इसमें एक सीट जो है वो जनरल पीएच की, एक एक सीट जो है वो इनमें एससी कैटेगरी की है और एक एक जो है वो एसटी कैटेगरी की है। ओके दोस्तों, और इसमें एक सीट जो है वो एससी पीएच की भी है। ओके दोस्तों, यहाँ से आप देख सकते हो। और हिमाचल जो प्रदेश है उसमें भी एक कॉलेज है doctor GC Negi college, इसमें नौ सीट है टोटल और जो सात सीट जो है वो जनरल की है और इसमें दो सीट जो है वो एससी कैटेगरी की है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जम्मू कश्मीर में भी यहाँ पर दो कॉलेज हैं, इनमें दस और नौ सीट है, सात इसमें जनरल की है, इसमें छः हैं और इसमें जनरल पीएच की एक सीट है, एससी की एक सीट है, यहाँ पर दो है, एसटी कैटेगरी के यहाँ पर एक एक सीट है। ओके दोस्तों, उसके बाद में जो कर्नाटक आता है जी, कर्नाटक में जो है वो चार college, veterinary college of Bangalore, veterinary college of Bihar, और veterinary College जो है हसन और veterinary College जो है ये, तो ये चार कॉलेज है, इसमें ग्यारह नौ ग्यारह बारह सीट है। यहाँ पर आप देख सकते हो कौन सी कैटेगरी में कितनी सीट है। उसके बाद में केरला है, मध्य प्रदेश में है, और उसके बाद महाराष्ट्र में है, और मिजोरम में है, उड़ीसा में, पौंडीचेरी में है। तो यहाँ से आप देख लेना एक बारी कि कौन सी कॉलेज जो है उसमें कितनी जो सीट्स है। ओके दोस्तों, यहाँ पर पंजाब में भी है, ये the college of under the private, private sector. Okay दोस्तों, इसमें से कुछ कॉलेज है जो भी प्राइवेट है तो वहाँ पर नीचे दे रखा है कि वो कॉलेज जो है। राजस्थान में देख सकते हो, Rajasthan university veterinary animal science जो बीकानेर में, इसमें तीन चार कॉलेज आती है। एक college veterinary science and animal science Bikaner. Okay दोस्तों, इसमें बारह सीट है, नौ सीट जनरल की है और एक सीट जो जनरल पीएच की है और एक सीट जो है एससी की और एक सीट जो है एसटी कैटेगरी की। महात्मा ज्योतिबा फुले ये प्राइवेट कॉलेज है। ओके दोस्तों, एक वो जयपुर की है, post graduate institute of veterinary education and research Jaipur. Okay दोस्तों, और एक है उदयपुर में, ये गवर्नमेंट है, और एक अरावली veterinary College सीकर जो कि प्राइवेट है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से देख सकते हो तमिलनाडु में भी। ओके दोस्तों, तेलंगाना में और त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, तो देख सकते हो कौन से स्टेट में जो है वो कितनी कॉलेज है वेटनरी की। ओके दोस्तों, तो यहाँ से जो टोटल कॉलेज है वो इकतीस कॉलेज है। ओके दोस्तों, और इसमें जो टोटल सीट है वो है सिक्स हंड्रेड सेवन। ओके दोस्तों, यहाँ से देख सकते हो सिक्स हंड्रेड जो है वो टोटल सीट है, जिसमें से चार सौ इकतालीस जो है वो जनरल कैटेगरी की है, तेईस सीट जो है वो जनरल पीएच की है, और एससी की जो है वो एट्टी सिक्स है, और एसटी कैटेगरी की जो है वो फोर्टी थ्री सीट्स है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से देख सकते हो कौन सी कैटेगरी है और उसमें कितनी सीट। अब बात करते हैं एफिडेविट, आपको कौन कौन से जो एफिडेविट है वो बनवाने हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ से कास्ट सर्टिफिकेट है, इसका परफॉर्मा दे रखा है, ये कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपको ऐसा बनवाना है। ओके दोस्तों, उसके बाद में ये बनवाना है आपको ओबीसी जो क्लास है उसके लिए जो सर्टिफिकेट जो है ये बनवाना है। यहाँ पर ये दे रखा है सर्टिफिकेट को आप एक बार देख लेना। ओके दोस्तों, उसके बाद सर्टिफिकेट और लोकोमोटर जो डिसेबिलिटी कैंडिडेट है उसके लिए आपको ये सर्टिफिकेट बनवाना है। ओके दोस्तों, तो सर्टिफिकेट ई डब्ल्यू एस जो कैटेगरी है उन, उनके लिए सर्टिफिकेट है, तो ई डब्ल्यू एस वाले कैटेगरी वाले जो है वो इस सर्टिफिकेट को बनाए। ओके दोस्तों, उसके बाद में देखते हैं यहाँ पर ये नोडल ऑफिसर है, इनके नंबर दे रखे हैं, इनसे आप कांटेक्ट कर, कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो ये और आगे देखते हैं और क्या है। तो गाइस, तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों video पसंद आए तो video को लाइक करना, इन ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर करना। ओके दोस्तों, तो ये जो फर्स्ट video था उसी का यानी कि छूटा हुआ पार्ट था, तो इसमें हमने बात की है seat matrix क्या है और कौन-कौन से जो एफिडेविट है वो आपको बनवाने हैं। ओके दोस्तों, फिर भी इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अपडेट पाने के लिए हमारे जो टेलीग्राम है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके दोस्तों, तो आज की video में यहाँ तक ही, और यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें। ओके दोस्तों, तो thank you and good bye. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ, जब तक के लिए हमारे साथ बने रहे। ओके दोस्तों।